जनाब ज़ेब अज़कार हुसैन का शुमार हमारे अहद के मारूफ़ व मुतहर्रिक सहाफ़ियों में होता है। आप साहिब उसलूब Afsana निगार भी हैं। आजकल एक यूनिवर्सिटी के शोबा सहाफ़त से मुंसलिक हैं। जनाब Zaib Azkaar Hussain ने उर्दू अफ़साने को अलामती और तजरीदी रंग दिया है। साथ ही आप अदब की निस्बत से इस्लाही तनक़ीद पर भी यकीन रखते हैं। आज हम Zaib Azkaar Hussain साहब का इंतहाई सहल और मुनफ़रिद तरीन Afsana पेश कर रहे हैं। अफ़साने का उन्वान है ten main na tera main। ये Afsana उर्दू की कहावतों या ज़रबुल मिसल पर मुश्तमिल है और उनकी तरतीब में कमाल फ़न वाज़ेह झलकता दिखाई देता है। दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। सोने पर सुहागा ये कि जेब में फूटी कौड़ी नहीं थी। पैरों तले से ज़मीन निकल गई और आँखों के आगे अंधेरा छा गया। एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, सर फूटा, घुटना टूटा, मगर हाथ को हाथ सुझाई न दिया। दिमाग में चींटियाँ सी रेंगने लगीं, उल्लू बोलने लगे, कौवा चला हंस की चाल, अपनी भी भूल गया। क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। कुदरत की लाठी बेआवाज़ है, जान पर बनाई, अंधा क्या चाहे दो आँखें। दिल भर आया और आँखों में खून उतरने लगा, जलथल एक हो गया। डूबते को तिनके का सहारा, हरी हरी सूझने लगी, हथेली पर सरसों जमाने लगा, कुछ बन ना पाया। मरता क्या ना करता, गड़े मुर्दे उखाड़ने लगा, एक एक दो ग्यारह। राई का पहाड़ बनने लगा, जितने मुंह उतनी बातें, खुदा गंजे को नाखून ना दे। सर मुंडाते ही ओले पड़े, चादर देखकर पाँव फैलाओ। मर गया मरदूद फातिहा न दुरूद, गुस्से में कुछ नज़र नहीं आता। कपकपी तारी हो गई, आओ देखा न ताओ, और आसमान सर पर उठा लिया। चौदह तबक रोशन हो गए और दिन में तारे नज़र आने लगे। अल्लाह मियाँ के पिछवाड़े खवे से खवा छिलता था, तिल धरने को जगह न थी। भांत भांत की बोलियां सुनाई दी। अंधेर नगरी चौपट राज, शैतान की आंत। कान पड़ी आवाज़ सुनाई न देती थी। अंदर ही अंदर खिचड़ी पक रही थी। दाल में काला नज़र आने लगा। होश ठिकाने आ गए और खौफ के मारे घिग्गी बन गई।
मुसीबत कहकर नहीं आती, ज़मीन आसमान के कुलाबे में लाने लगा। होश के नाखून लेते ही हाथ पांव फूल गए और कदम उखड़ने लगे। देखते ही देखते सर के बल आसमान से गिरा और खजूर में अटका। हवाइयाँ उड़ने लगीं, बात का बतंगड़ बन गया। नमाज बख्शवाने आए थे और रोज़े भी गले पड़ गए। सांच को आँच नहीं, झूठ के पाँव कहाँ, तौबा ही भली, गुरूर का सर नीचा। होश ठिकाने आते ही छठी का दूध याद आ गया। खरी खरी सुनाने लगा। सवाल चना, जवाब गंदुम। पल में रत्ती, पल में माशा। आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। सुनो सबकी, करो अपनी। पहले तोलो फिर बोलो। आ बैल मुझे मार। आम के आम गुठलियों के दाम। जिसने सुना सर पीट लिया। इन तिलों में तेल कहाँ। धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। जादू वो जो सर चढ़कर बोले। धड़ाम से नीचे आ गिरा। दाएं देखा ना बाएं और नाक की सीध में चलने लगा। जान बची सौ लाखों पाए। आटे दाल का भाव पता चल गया था। जिसकी लाठी उसकी भैंस। कहते हैं दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है।